जय हिंद मेरे प्यारे विद्यार्थियों, upkar Classes rbl में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, हम लोग आज देखेंगे सेट नंबर पंद्रह RPF constable में प्रीवियस ईयर में पूछे गए जितने क्वेश्चन हैं हम सभी को डिस-, डिस्कस कर लेंगे आपसे और यहाँ पे रिवीजन करा देंगे। तो आज हम पंद्रह सेट देखेंगे, इससे पहले जितने चौदह सेट हम करा चुके हैं, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर चौदह के चौदह सेट आप देख सकते हैं। तो आज हम लोग पंद्रहवां सेट देखते हैं। और दोस्तों, यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे सेट नंबर पंद्रह। तो पहला क्वेश्चन हमारा है, पहला क्वेश्चन कह रहा है, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में किस वस्तु का प्रयोग जोखिम को कम करने के लिए किया जाता है? तो जोखिम को कम करने के लिए किया जाता है तो बताएंगे, आपका आंसर हो जाएगा बीमा प्रतिभूति। क्या? बीमा प्रतिभूति। और दोस्तों, आप लोग वीडियो में अंतिम तक बने रहना, जिससे कि चीज़ें आपको समझ में आएंगी, वरना बीच से छोड़ देने से आपको समझ में नहीं आएंगी। चलिएगा देखेंगे अगला क्वेश्चन दिया है, जलवायु परिवर्तन पर आधारित कृषि से संबंधित राष्ट्रीय पहल डैश डैश द्वारा शुरू की गई। तो बताएंगे इसमें क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा दो नंबर, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। तीसरा नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे विश्व कवि के रूप में जाना जाता है? तो विश्व कवि के रूप में किसे जाना जाता है? तो आप बताएंगे रविंद्रनाथ टैगोर। किसे? रविंद्रनाथ टैगोर। अगला क्वेश्चन है, क्रिप्स मिशन भारत कब आया था? क्रिप्स मिशन भारत कब आया था? तो आपका आंसर होगा उन्नीस सौ बयालीस। अगला क्वेश्चन है, जनहित याचिका कहाँ अस्तित्व में आई? तो जनहित याचिका जो है कहाँ अस्तित्व में आई थी? United States of America. चलिएगा अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर दिया है छः, रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य का नोबेल पुरस्कार उनकी किस कृति के लिए मिला? तो किस कृति के लिए मिला है? तो बताएंगे गीतांजलि। किसके लिए? गीतांजलि के लिए। दोस्तों, आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिएगा अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात दिया है, दूध में रोगाणुओं को बनने से रोकने के लिए उसे पंद्रह से तीस सेकंड तक सत्तर डिग्री सेल्सियस पर गर्म करने करके ठंडा करने की प्रक्रिया कहलाती है। तो क्या कहलाती है?
पाश्च पाश्चुरीकरण। क्या कहलाती है? पाश्चुरीकरण। अगला क्वेश्चन दिया है आठ नंबर, संविधान के अनुसार राज्यसभा में सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो सदस्यों की संख्या कितनी होती है बताएंगे, होती है 250। कितने? 250। अगला दिया है वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें कोई पदार्थ ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके ऊष्मा उत्पन्न करता है कहलाता है। तो क्या कहलाता है बताएंगे, नौ का आंसर हो जाएगा दहन कहलाता है, दहन। अगला क्वेश्चन है दस नंबर, उत्पादन या वितरण द्वारा वस्तु के मूल्यवर्धन के प्रत्येक चरण में एकत्रित डैश डैश के रूप में जाना जाता है। तो किस रूप में जाना जाता है? मूल्यवर्धित कर के रूप में। ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया है वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में न्यायिक सक्रियता का शब्द किसने गढ़ा था? तो न्यायिक सक्रियता का शब्द किसने गढ़ा था? बलवंत राय मेहता या और कोई? बताएंगे। आर्थर स्लेजिंगर। स्लेजिंगर किसने? आर्थर स्लेजिंगर। तो आपका आंसर हो जाएगा तीसरा। अगला क्वेश्चन दिया है निम्नलिखित में से कौन सा एक अंतःस्रावी ग्रंथि है? तो एक अंतःस्रावी ग्रंथि है तो कौन सी है? सभी को फिलहाल मालूम होगा, पीयूष ग्रंथि। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है गुर्दे में निम्नलिखित छोटी पथरी को बारीक कणों में तोड़ने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे आपके ऑप्शन दिए हैं, तो ऑप्शन देखेंगे क्या क्या दिए हैं। ऑप्शन दिया है आपके चार ऑप्शन दिए हैं, बताइएगा। इसमें कहते हैं अल्ट्रासाउंड। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन दिया है स्टॉक एक्सचेंज का एक पंजीकरण सदस्य, पंजीकृत सदस्य जो अपने ग्राहक की ओर से शेयर या प्रतिभूतियां खरीदता है या बेचता है और लेन देन में के सकल मूल्य पर कमीशन लेता है कहलाता है। तो क्या कहलाता है बताएंगे? कमीशन ब्रोकर कहलाता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन बॉक्सिंग से संबंधित है? तो बॉक्सिंग से ए आई बी ए क्या संबंधित है? ए आई बी ए, ये गलत हो जाएगा। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन हो जाएगा इसमें। बताएंगे। कह रहा है निम्न में से कौन बॉक्सिंग से संबंधित है? तो बॉक्सिंग से आपका सही है, चौथा ही सही हो जाएगा ए आई बी ए। क्या सही हो जाएगा? ए आई बी ए।
अगला क्वेश्चन, सुल्तान अजलान शाह कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? सुल्तान अजलान शाह कप किस खेल से संबंधित है? तो ये किससे है? हॉकी से। अगला क्वेश्चन दिया है, भारत के आंतरिक क्षेत्र में जलवायु के चरम का अनुभव होता है। जलवायु के चरम का अनुभव होता है सागर से दूरी के कारण। अगला क्वेश्चन, वर्ष सत्रह सौ उनसठ में अहमद शाह अब्दाली डैश बदला लेने के लिए भारत लौटा, तो किससे? आप बताएंगे मराठों से। किससे? मराठों से। अगला क्वेश्चन है, निम्न 1932 में दीक्षांत समारोह में अपनी उपस्थिति प्राप्त करते हुए ब्रिटिश गवर्नर का गवर्नर पर किसने गोली चलाई? तो ब्रिटिश गवर्नर पर किसने गोली चलाई थी? आप बताएंगे बीना दास। अगला क्वेश्चन है, कार्बन डाइऑक्साइड अणु में कार्बन के परमाणुओं और ऑक्सीजन के परमाणुओं के द्रव्यमानों का अनुपात कितना होता है? तो ये अनुपात कितना होता है? तो बोलेंगे तीन अनुपात आठ होता है। अगला क्वेश्चन दिया है, पृथ्वी की त्रिज्या कितनी है? तो पृथ्वी की त्रिज्या छः दशमलव तीन सात मिलियन मीटर। अगला देखेंगे दोस्तों, दिया है बाईस नंबर क्या कह रहा है, एम एस सुब्बुलक्ष्मी डैश के क्षेत्र से संबंधित एक प्रसिद्ध महिला थी। सुब्बू लक्ष्मी, तो बताएंगे आप बाईस का क्या हो जाएगा? संगीत। अगला क्वेश्चन दिया है, भारत के चुनाव आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? भारत के चुनाव आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो आपका आंसर आएगा उन्नीस सौ पचास। डूरंड रेखा ब्रिटिश भारत और डैश के बीच की सीमा रेखा है। तो इसे चौबीस नंबर को आप कमेंट करके बताइएगा दोस्तों कि चौबीस नंबर में क्या आंसर आएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, पृथ्वी को नीला ग्रह क्यों कहा जाता है? क्योंकि पानी की उपस्थिति के कारण है। हाँ चलिएगा, अगला देखेंगे छब्बीस नंबर है, फीफा विश्व कप 2014 में गोल्डन बॉल पुरस्कार किसने जीता? तो पुराना करंट अफेयर है ये, फिलहाल स्टैटिक में चला जाएगा। छब्बीस का बताएंगे लियोनेल मेसी, लियोनेल मेसी। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, स्वतंत्रता पूर्वक भारत के शक्तिशाली जमींदारों के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता था? तो किस शब्द का प्रयोग किया जाता था? आप बताएंगे राजा।
अगला है, लोकसभा को डैश के रूप में भी जाना जाता है। लोकसभा को किसके रूप में जाना जाता है? बताएंगे जनता का सदन। जनता का सदन क्या जाना जाता है? जनता का सदन। अगला, अगला देखेंगे, इंडोनेशिया की मुद्रा है। इंडोनेशिया की मुद्रा क्या है? इंडोनेशियन रुपया, इंडोनेशियन रुपया। अगला देखेंगे, उनतालीस नंबर दिया है, उनतीस नंबर हो गया था। अब देखेंगे तीस नंबर। मान डैश मानव आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। तो क्या नियंत्रित करता है? आयरिस, आयरिस। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत का सबसे बड़ा मांस उत्पादक राज्य वर्तमान में है? मांस उत्पादक, तो बताएंगे उत्तर प्रदेश। अगला है, 2018 में शीतकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन निम्न में से किस स्थान पर हुआ था? किस स्थान पर हुआ था? प्योंगचांग, प्योंगचांग। चलिएगा अगला क्वेश्चन देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी की पहली भारतीय महिला सदस्य कौन, कौन जेने रियो हैं? तो तैंतीस का है नीता अंबानी। अगला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाली पहली भारतीय महिला। बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, रिपीट होता है क्वेश्चन, तो आप बताएंगे आंसर क्या आ जाएगा? सरोजनी नायडू। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र दक्षिण भारत में के खाद्यान्न के रूप में जाना जाता है? खाद्यान्न के रूप में कावेरी डेल्टा। क्या हो जाएगा? कावेरी डेल्टा। अगला देखेंगे, खार्तूम डैश नदी के किनारे स्थित है। खार्तूम, तो खार्तूम जो है नील। खार्तूम जो है किसकी राजधानी है? खार्तूम तो सूडान की है। अगला क्वेश्चन है, भारत में उत्पादित रेशम का अधिकांश प्रकार है। अधिकांश प्रकार है रेशम का, तो सैंतीस का बताएंगे सहतूत। अगला क्वेश्चन दिया है, चंडीगढ़ शहर का वास्तुकार निम्न में से कौन था? चंडीगढ़ बताएंगे कौन था? आपका आंसर हो जाएगा कार्बूसियर, डी ऑप्शन हो जाएगा।
उनतालीस नंबर आंसर आएगा क्या, देखते हैं उनतालीस नंबर क्या कह रहा है। तो उनतालीस नंबर दिया है राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आयु कितनी होनी चाहिए। तो आसान है, राज्यसभा के लिए कितनी होनी चाहिए तो बताएंगे राज्यसभा के लिए तीस वर्ष। कितना? तीस वर्ष। अगला क्वेश्चन दिया है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम वर्ष डैश में शुरू हुआ। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम तो बताएंगे उन्नीस सौ छियासी। अगला क्वेश्चन है अंगोरा, अल्पाइन और न्यूबियन प्रकार डैश के उदाहरण हैं। किसके उदाहरण हैं? तो बताएंगे बकरी की नस्ल। किसके हैं? बकरी की नस्ल। अगला क्वेश्चन देखेंगे बयालीस नंबर। तो बयालीस में कह रहा है पदार्थ का मूल रूप जिसे रासायनिक अभिक्रियाओं द्वारा सरल पदार्थ में पदार्थों में नहीं तोड़ा जा सकता कहलाता है। तो क्या कहलाता है? तत्व। अगला क्वेश्चन है भारत में जनहित याचिका की अवधारणा के प्रेरणा कौन थे? प्रेरणता प्रणेता कौन थे कह रहा, अवधारणा के प्रणेता कौन थे? तो प्रणेता जो थे कौन थे? तैंतालीस में देखेंगे जस्टिस पी सदाशिवम और पी एन भगवती। तीसरा सही हो जाएगा तैंतालीस में। अच्छा तैंतालीस का क्या हो जाएगा? चौथा। तैंतालीस का हो जाएगा चौथा, justice V R Krishna Iyer और पी एन भगवती। कौन से हो जाएगा? Justice V R Krishna Iyer और पी एन भगवती, तैंतालीस का। तो चवालीस का देखेंगे, भारत के राष्ट्रपति के पद का कार्यकाल कितना होता है? भारत के राष्ट्रपति का पद का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। अगला देखेंगे, कोलंबिया का पठार किस महाद्वीप में स्थित है? तो कोलंबिया का पठार किस महाद्वीप में स्थित है? तो आप बताएंगे। पैंतालीस नंबर छूट गया दोस्तों। कौन से ऊतक पौधे के तनों में वलय के निर्माण और जड़ों की वृद्धि के रूप में सहायक होते हैं? तो आप बताएंगे पैंतालीस का क्या हो जाएगा? पार्श्व। क्या हो जाएगा? पार्श्व विभाज्योतक। अगला बता देंगे छियालीस नंबर। छियालीस नंबर में हो जाएगा उत्तरी अमेरिका। क्या हो जाएगा? छियालीस में हो जाएगा उत्तरी अमेरिका। देखेंगे सैंतालीस नंबर। सैंतालीस नंबर कह रहा है एकल ईंधन स्रोत से बिजली और तापीय ऊर्जा का एक साथ उत्पादन कहलाता है। क्या कहलाता है? एक साथ उत्पादन। सैंतालीस का हो जाएगा को जनरेशन, को जनरेशन। अगला क्वेश्चन है अड़तालीस नंबर, भारत में पहला नगर निगम डैश में स्थापित हुआ। पहला नगर निगम मद्रास बोलेंगे, मद्रास। अगला क्वेश्चन है संसद में एक वर्ष में कितने सत्र होते हैं? एक वर्ष में कितने सत्र होते हैं? तो तीन सत्र, तीन सत्र। अगला, दो हज़ार ग्यारह इक्कीस में पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप की मेजबानी किस देश द्वारा की गई? तो किस देश द्वारा की गई इसमें? तो दोस्तों इसको कमेंट करके बताना कि पुराना करंट है ये, आप कमेंट करना इसको क्या आंसर होगा इसका। तो ये रहे हमारे पचास क्वेश्चन जो कि बहुत कम समय में हमने रिवीजन करा दिया। तो दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों आप सभी को अंतिम तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।